भारत में बौध इस्थलों को लेकर जो चिंताएं विक्त की जा रही है ना सिर्फ भारतिय बौधों आमिट्राइट बौधों बलकि अब विदेशियों को भी इस बात की चिंता होने लगी है इस बात को लेकर उन्हें अजीब सा लगता है कि भारत के जो बौध इस्थल है उ उसे धर्मों को द्वारा उसे ढखकर तरह तरह की कपड़ों उसे ढखकर उन बुद्ध मुर्तियों को या उनका रंग बदल कर किस तरह से उन्हें हिंदू देवी देवता के रूप में प्रिचारित करके वहां कमाई का जरिया शुरू कर दिया गया है यह तमाम बाते ना सिर को देखकर उसे बहुत बुरा लगा इंसानियत और प्रेम की तलाश में भारत आई यह लड़की अपना यह जो मिशन है उसने दो साल दो महिने और दो दिन का अब यह मिशन वह पूरा कर चुकी यह से इतनी यात्रा वह कर चुकी है और वह कहती है कि वह अपना देश याने कि सीमाओं को तोड़कर घर को छोड़कर और डर को छोड़कर वो बाहर निकली है और वो चाहती है कि तमाम लोग जो है इसी तरह से सीमाओं को छोड़कर घर को और डर को छोड़कर आपस में मिले प्रेम भाव लोगों में पन पे और इस तरह का जो बैर भाव है या इस त कि इस थापना के लिए वो घर से निकलती है भारत पहुंचती है और भारत आकर वो जो चित्र यहां का देखती है उसको लेकर वो आश्चा रिवेक्ट करती है I did this I stopped this project looking for humanity it's two years two weeks two days homeless fearless and boardless I let it go everything and I start to walk I did my first walk with the nagase here in India my first piece walk three years ago and then I I start this project in 2022 the 22nd of April अनीननेले है झाहतर पत्री धिक कम niet कर देखे ये इनका झार फेड़त मैं इतली minder लिक आप है स Wicke को ओूस्ताय कि प Chamन की मैं कर देखाब प्सrak Brook चै विक क्टो mayoría nghί cabin देखें वी कि बारी देखें एव्म आनना की उना तो बी शेर लॉव एंड एंड येस चिरियाका कहती है कि इनसानों का जो जन्म है वो अफरीका में हुआ और वो एक आइस एस तक याने कि हम यूग तक वो समय रहा जब तक लोग रहे और उसके बाद वहां के जो लोग हैं खासा उसे आदिवासी जो यहां के मूल निवासी ह जब वो बाहर जाते हैं या तमाम जगहों पर जाते हैं तो उन पर अत्याचार होते हैं वो मारे जा रहे हैं मूल निवासी हो पर होने वाले अत्याचारों को लेकर वो चिंटा वेक करती है कि अड़ मीक, मरी जा चाना मारे जीern कि अन्याचारी को पर होना मैंस्टारी होग कि एंषोना है जो से cayनो तो बाहर से पूछा कि क्या वो डॉक्टर बाबा साव बेट करके बारे में जाते हैं बारे में और क्योंकि उन्होंने ऑंटेचिबल्स यानिי की जो अच्छूत हैं उनके लिए काम किया है और वह जानती है की अच्छूतों का एक बहुत बड़ा समो यहां पर उपत्चित रहा है लंबे समय से वह उसके लिए उन्होंने काम किया था में अन्形 जैंए होइश Disa Ria नाड़ चौनत करना में होग TIMे हुड में G streaming पिसमिन देह प्रपद क कष्छ यह एवार ने कि कर में सकते हैं यह अनुग्त इनुग्त पिसमिक आजला नुग्त करोक्ति नाखिव कि यह न दोस्तास ने गативारत की खिय fine के बारे में वो बहुत ही चिंती थे वो कहती कि भारत में जो जाती विवस्था है इसको लेकर वो बहुत ही दुखी है ऐसा नहीं होना चाहिए एक तरह से यह मानाव अधिकारों का उलंगन है कर भार्य जुखी है अगर आ यह को बहुत है वह तो में बहुत है कि बिश्या नहीं वी नहीं है और वी नहीं में पहुत है झाला है यह पिर इसकते दो चाहिए बिहा उन्या यह ज़िसां व 00 fist Peachism делать this is not right this is also I'm happy to come here because I left Europe usually I walk the idea was to work to appear but I could arrive in time and बाद पर में तो इस इस एक इस एक इस इस भूमन राइट के इस वक्त बहुत के साथ में भारत का ब्रह्मन कर रही है। In Europe, I also in Italy I went visiting all so many Buddhist monastery and they welcomed me and I was really honored to be there I really love Buddhism because also they have a lot of respect of animals I love the religion and the philosophy about it and I think that the bad things that happened to पुछा कि वो जानती हैं गो जन्म है वो भारत में हुआ है तब उन्हों ने जवाब दिया कि वह जानती है कि बुद्ध धम का जन्म है वो भारत में हुआ लेकिन यहीं वो ज़म जो है वो उपेक्षित है एक तरह से उसे बंद कर दिया जा रहा है एक तरह से उसे धक दिया जा रहा है उसे खत्म करने की कोशिश हो रही है यह बात उन्होंने कहीं और साथ ही यह आशाविक्त की कि आगे चल कर बहतर होगा कि इस धम को यहां पर वही स्थान वही सम्मान मिल I know this is from, Buddhism is from India, and sometimes I've been a little bit neglected some years, you know, so I hope that many places that also I visit with a monk three years ago that have been covered, you know, by other religion or by other things. So I really hope that, yes, Buddhism will be back also in India, yeah, in the proper way. And when we get to talk about these in India, then we have to talk about this time. कि हां मैं जानती हूं इस बारे में कि वो उन्होंने यहां पर बुद्धधम के पुनास्थापना की और खासों से उन्हें 14 अक्टुबर के उस तमाम जलसे का वो जिक्र करती है वो दृष्ट बताती है कि हां उस पर एक उस्व भी होता है और वो उसमें शामिल भी हो चुकी ह और वो बाबा सहाब के कारियों को लेकर अनुगराइद वो कहती है कि बहुत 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 ही शांदार काम उन्होंने किया है चिरिया का चाहती है कि भारत में बुद्ध धम फिर से स्थापित हो पुना स्थापना हो और भारत में बुद्ध का जो धम है वो उसी सो रूप में पुना वापिस आजाए